यीशु के नाम की महिमा हो। आज हम सब लोग इधर मिलकर परमेश्वर को स्तुति करने के लिए, आराधना करने के लिए परमेश्वर ने हमें मौका दिया, अनुग्रह दिया। इस समय के लिए हम परमेश्वर को धन्यवाद देते हैं। आज मेरे जीवन में भी इस मौका ने प्रभु ने दिया है। परमेश्वर जो बात करना चाहते हैं मेरे द्वारा पवित्र आत्मा बात करेंगे। मैं ऐसे ही सोच रही थी, प्रभु में, प्रभु मेरे अंदर से बात किया, चंगाई के बारे में बोलना है। तो यही गाना मेरे अंदर से आते रहा, तू देता है पूर्ण चंगाई। आप यीशु मसीह के कोड़े खाने से हम चंगे हो गए हैं, काफ़ी है तो मेरे लिए। यही गाना मेरे अंदर से परमेश्वर देते रहा, इसके अंदर से तुम बात करना करके। तब मैं वचन को देख रही थी तो निर्गमन की किताब पंद्रह अध्याय 26 में इस वचन लिखा है, मैं तुम्हारा चंगा करने वाला यहोवा हूँ। तो इस जगह पर एक संभव हुआ है, तो उस संभव को बताने के लिए परमेश्वर मेरे अंदर बात किया। जब श्रीधर भाई ने प्रार्थना किया तो उसमें रेमा वर्ड परमेश्वर ने मुझे ऐसा ही बताया, यही पवित्र आत्मा के द्वारा आज यहाँ बोलना है। जो मूसा इज़राइल जनता को मिस्र देश से लेके आ रहा है, लाल समुंदर को पार करके उनको वहाँ लेके आ रहा है। तो उस जगह पर उन लोगों को पानी नहीं मिल रहा था। तो सब लोग क्या करते हैं, मूसा के विरोध में, परमेश्वर के विरोध में कुछ कुछ बोलने लगे। तो तब वहाँ की पानी एकदम खारा पानी था, पीने के लिए लायक नहीं था। तो उस समय में तो मूसा ने परमेश्वर से प्रार्थना किया। तब यहोवा परमेश्वर कहते हैं, तुम इस पौधा, उधर एक पौधा को दिखाएं, उस पौधा को काट कर इस पानी में डाल दो। इस पानी, इस खारा पानी, इस कड़वा पानी मीठा में बदल जाएगा। तो वैसे ही मूसा ने उस पेड़ को काट कर पानी में डाला, उस पानी मीठा हो गया, पीने के लिए लायक हो गया। तब यहोवा मूसा से बात किए हैं, तो वो वचन को पढ़ना, 26 को पढ़ना।
यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा का वचन तन मन से सुने और जो उसकी दृष्टि में ठीक है वही करे और उसकी आज्ञाओं पर कान लगाए और उसकी सब विधियों को माने, तो जितने रोग मैं मैंने मिस्रियों पर भेजे हैं उनमें से एक भी तुझ पर न भेजूँगा, क्योंकि मैं तेरा मैं तुम्हारा चंगा करने वाला यहोवा हूँ।
मैं तुम्हारा चंगा करने वाला यहोवा हूँ। तो ऐसा ही तमिल में लिखा है, नाने उन परिगारियागिय कर्तर, ऐसे करके लिखा है। मतलब हमारा चंगाई के लिए यहोवा परमेश्वर ने सब कुछ पहले से तैयार करके रख दिया। क्योंकि आदम हव्वा को परमेश्वर ने बनाया, तब आदम पाप किया, हव्वा पाप किया, दोनों पाप करके परमेश्वर से दूर चले गए। तो उस समय पिता परमेश्वर ने उसके लिए वो पाप से मुक्ति होने के लिए तो वहाँ ही पिता परमेश्वर ने उसका सॉल्यूशन भी दे दिया। स्त्री से जो जन्मा है वो शैतान की सर को कुचलेगा करके। तो पाप के कारण मृत्यु है। पाप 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 होता है वहाँ पाप की मजदूरी मृत्यु है। जहाँ पाप है वो मृत्यु को पैदा करता है। मतलब अपनी जीवन में मृत्यु मतलब क्या, एक शरीर मरा हुआ तो अब देखिए हिलेगा ही नहीं, ऐसा ही पड़ा रहेगा। मतलब अपनी जीवन में आशीष मिलेगा ही नहीं। कितनी भी सक्सेस के लिए दौड़ेंगे सक्सेस मिलेगा ही नहीं, ऐसा ही पड़ा ही रहेगा। क्योंकि पाप इंसान के अंदर है। कुछ सक्सेस पाने के लिए पूरी दुनिया दौड़ रहे हैं, लेकिन सक्सेस यीशु मसीह के अंदर ही है। जो कोई भी यीशु मसीह को विश्वास करेंगे उनकी जीवन में सक्सेस मिलती है, क्योंकि पाप वहां नहीं होगा, क्योंकि हमारा पाप को यीशु मसीह क्रूस पे ले लिया है। उस पाप के कारण ही मृत्यु हमारा जीवन में काम करता है। तो इसके कारण बीमारी आती है। बीमारी का जड़ पाप ही है। जो पाप का जड़ उसको उखाड़ के फेंकने के लिए पवित्र आत्मा हमारे अंदर आकर उस पाप की जड़ को उखाड़ के फेंकते हैं। जब पाप चला जाता है हमारा जीवन में चंगाई अपने आप आता है। यही है हमको पूर्ण चंगाई देने वाला हमारा यहोवा रफा यीशु मसीह। क्रूस पे वो मरा, कोड़े खाया, उनके मृत्यु के कारण उसके कोड़े खाने के द्वारा हम चंगे हो गए हैं। वही है मीठा, मधुर से भी मीठा परमेश्वर का वचन है। परमेश्वर का वचन ही है यीशु मसीह। देखिए पिता, पिता की शब्द यीशु मसीह है, तो उनका अंदर आत्मा है, वो सृष्टि को करता है। जब उजियाला हो जाओ करके परमेश्वर ने कहा तो यीशु मसीह शब्द आया, तो सृष्टिकर्ता पवित्र आत्मा ने उजियाला को लेके आया। तो ये तीन तीनों हमारे अंदर आकर निवास करते हैं। कब हम यीशु मसीह को विश्वास करेंगे तब। तो चंगाई, पूर्ण चंगाई हमें देने वाला हमारा यीशु मसीह है। जैसे ही इस पानी पीने के लिए लायक नहीं था, उसमें वो पौधा को डालने से तो वो तुरंत मीठा हो गया। उस पौधा बताता है, क्रूस को बताता है। क्रूस, क्रूस को जो कोई भी अपने जीवन में लेके आएँगे, यीशु मसीह को अपने जीवन में हम बुलाएँगे, उस वचन को हम अंदर रखेंगे, हमारा जीवन की खारा, हमारा जीवन की जो मरे हुए परिस्थिति, जो हमारे से कुछ होता ही नहीं है, जैसे वो पानी देखिए पीने के लिए लायक नहीं है, इसका मतलब कुछ भी यूज नहीं है, उसमें यूज हो, होगा ही नहीं। ऐसे ही हमारे द्वारा भी कुछ होता ही नहीं। हम ऐसे सोच रहे हैं क्यों नहीं होता है, मैं भी तो सब करता हूँ, लेकिन जब वो पौधा डाला गया तुरंत वो पानी लायक बन गया, पीने के लिए लायक बन गया। कितनी लोग वहां पानी को पिए हैं। तो वैसे ही क्रूस की बलिदान जो यीशु मसीह हमारे अंदर आता है, तब हमारा जीवन भी दूसरे को आशीष का कारण बन जाता है। हमारा जीवन में भी सक्सेस मिलती है। जो आदम के द्वारा जितनी हमारे अंदर, क्योंकि आदम के द्वारा पूरा मनुष्य जाति पापी में ही है, हम पाप में ही जन्म होते हैं, कोई भी धर्मी नहीं है। यीशु मसीह के द्वारा ही हम धर्मी होते हैं। जब यीशु मसीह को विश्वास करते हैं, उसका धार्मिकता हमारे अंदर आता है, तो उसी में हम रहेंगे, तब ये पूर्ण चंगाई हमारा जीवन में काम करता है। ऐसा नहीं मैंने ये किया, मैंने किया, मैंने किया हम बोलेंगे तो उसमें परमेश्वर की धार्मिकता के लिए जगह नहीं है। सब उनका अनुग्रह है, वो हमसे प्यार किया, अपने एकलौते बेटे को दे दिया। तो यीशु मसीह का लहू के अंदर ही हमारा सुरक्षा है, हमारा आशीष है, हमारा चंगाई है, सब कुछ उनके लहू के अंदर ही होता है। तो इस बातों को हम देख सकते हैं। जैसे ही मिस्र देश से इज़राइल लोगों को मूसा ने बाहर लेके आया, उसके पहले यहोवा परमेश्वर ने वहां बड़े-बड़े चिन्ह चमत्कार के कामों को किया है। दस काम को वहां परमेश्वर ने उनको दिखाया मिस्र देश में। उसमें लास्ट है जो पहलौठा को वहां मरना था। तो यहोवा परमेश्वर ने मूसा से कहा, तुम जाकर फिरौन से बोल, पहला लौटा को मारने वाला, जो पहला बच्चा, जो राजा से लेकर जो दास में जैसे ही जेल में है उनकी बच्चों तक पहलौटा को मारने वाला हूँ, इसलिए जाके बोल हमारा जनता को जाने दो आराधना करने के लिए। लेकिन शैतान देखिए नौ काम वहां बड़े बड़े काम परमेश्वर ने किया है, तभी भी वो नहीं छोड़ा। लास्ट काम वहां पिता परमेश्वर ने उनसे ऐसा ही बोला है मूसा को, हर परिवार एक एक मेमना को चुन लेना, चुनकर जितनी लोग है उसके अनुसार उसको एक एक लेना, वो भी चार दिन रूम पर रखना। ऐसा नहीं है आंख नहीं पैर नहीं, ऐसा वाला नहीं, एकदम अच्छे मेमना को लेकर रखना, फिर शाम को उसको काट कर बनाना। ऐसे ही आटा भी ऐसा नहीं होना चाहिए, एकदम ताजा आटा होनी चाहिए रोटी खाने के लिए। इसका मतलब ताजा मतलब एकदम शुद्ध पवित्रता को बताता है। ऐसे ही आटा को लेकर आप लोग रोटी बना के खाना, उस मेमना को काटने के बाद उसमें लहू लेकर जिस घर पे आप रहते हैं उस घर की दोनों दरवाजा के दोनों साइड और ऊपर साइड में लहू चिपकाना। जब मैं आऊंगा जिस घर पे वो लहू है उसको देख के मैं पार होके चला जाऊंगा। जिस घर पे वो लहू की निशान अगर नहीं है उस घर की पहला बच्चा मरेगा। ऐसे करके यहोवा परमेश्वर ने मूसा को बताया। तो मूसा वैसे ही इस्राएल लोगों को बताया, वैसे ही वो लोग पूरा ऐसे ही जैसे ही पिता परमेश्वर ने कहा वैसे ही वो लोग वहां किया है। उस लहू को चिपकाया। जो परमेश्वर वहां आया था लेकिन उस घर को पार करके चला गया। जिस घर पे यीशु मसीह का लहू है उस घर पे मृत्यु का जगह नहीं है। यीशु मसीह का लहू में जीवन है। उस जीवन हमारा दिल की दरवाजा पे, हमारा सोच की दरवाजा पे, हमारा मन की दरवाजा पे, हमारा शरीर की दरवाजा पे, हमारा परिवार की दरवाजा पे, हमारा कलीसिया की दरवाजा पे हम चिपकाएंगे, कुछ भी मृत्यु हमारे अंदर आ नहीं पाएगा। उस लहू में सामर्थ्य है, उस लहू हमें छुटकारा देता है, चंगाई देता है। यीशु मसीह का लहू के अंदर ही रहना है। यहोवा का नाम है दृढ़ गढ़ है, उस उसी के अंदर ही रहना। धर्मी उसमें भाग कर सारे विपत्तियों से बचता है। उसी के अंदर ही हमारा सुरक्षा है। उसको छोड़कर हम कहीं जाएंगे हमारे लिए सुरक्षा नहीं है। उसी में ही हमको बने रहना, उसके प्रेम में हमको बने रहना, उसके जीवन में हम जुड़े रहना। अभी हम लोग कितना बाइबल स्टडी में सुने हैं, जीवन यीशु मसीह है, लहू में ही जीवन है। हमारा शरीर का जीवन लहू में ही है, मांस का जीवन लहू में है। उस लहू को यीशु मसीह पूरा अपनी शरीर से हमारा लिए बह दिया। पूरा क्रूस पे देखना, पूरा एक भी लहू उनके अंदर नहीं है, पानी और लहू दोनों मिलके आ रहा था। उसके वजह से हम लोग जन्म हो गए हैं, हम उसके द्वारा जन्म हुए हैं। उनका जीन, उनका डीएनए हमारे अंदर आ गया है। हमारा पुराना मनुष्य मर गया है, हम आत्मा में मरे हुए थे। हमको यीशु मसीह आकर हमारा अंदर, हमारा आत्मा के अंदर आकर वो हमको जिलाया। पुराना नियम में देखते हैं जितने लोग पाप करते हैं वो लोग हर एक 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 मेमना को, बकरी को कुछ लेके आना पड़ेगा, जानवर को लेके आकर उसको रखना, उसके ऊपर ये लोग हाथ रखेंगे। मेरा पाप को इस जानवर के, इस बकरी के ऊपर, मेमना के ऊपर मैं रखता हूँ करके ऐसे हाथ रखेंगे। इसका पाप पूरा वो लेकर उस जानवर को बलि चढ़ाते थे। लेकिन नया नियम में यीशु मसीह मेमना बनकर हमारा लिए आकर मरा। हमारा सारा पाप, श्राप, बीमारी, हाँ, निंदा, अपमान, सब कुछ वो अपने शरीर पे ले लिया। यही है सच्चाई। इस सच्चाई को जानोगे, सच्चाई तुम्हें स्वतंत्र कर देगा। पूर्ण चंगाई, पूर्ण चंगाई से हम रह सकते हैं। हमारा मन, हमारा विचार में हमको ध्यान रखना है। जैसे एक बार इधर बाइबल स्टडी में हुआ, विचारों को खंडन कर, हम्म, खंडन कर, कैद कर, मसीह का आईना बना देना। क्यों? क्योंकि विचार में ही आता है तुम्हारा शरीर में दर्द है, तुमको चक्कर आता है, हाँ, तुमको खून की कमी है। ऐसे ऐसे शैतान हमको झूठ बोलता है। झूठ को हम देखेंगे तो वो दिखाते रहेगा, हाँ हाँ सही है, मेरे लिए खुदा। मैं ऐसे बोलती थी पहले, क्योंकि डॉक्टर ने बता दिया तुमको सात ही ग्राम, सात ही है खून, ब्लड है। तो मैं बोलती थी हाँ मुझे सात गई, इसलिए मेरे को चक्कर आता है, चक्कर, ऐसे बोलते रही। तभी मेरे को एक दिन पवित्र आत्मा बताया, तुम जितना हाँ हाँ बोल के तुम्हारा शरीर में तुम स्वीकार करते रहोगे वैसे ही रहोगे। लेकिन मेरा शरीर यीशु मसीह का लहू से मैं खरीदा गया हूं, उनका लहू है, मैं क्यों बोलूं? मैं नहीं बोलूंगी। मेरा शरीर में पूर्ण चंगाई है, हम्म, पूर्ण दैविक है, आरोग्यता है। वो मेरे लिए मरा। एक जितनी भी खून की कमी है, हमारा दर्द, सब कुछ यीशु मसीह ले लिया। हमारे अंदर वो रहता है, महिमा की आशा है, वो हमको चंगाई देता है, सुरक्षा देता है, हमारा प्राण को बचाता है। हमारा प्राण में ही शैतान काम करता है, क्योंकि शरीर, प्राण, आत्मा हमारे अंदर तीन भाग है। इसमें हमारा आत्मा, स्पिरिट, जिस दिन हम यीशु को विश्वास किया उस दिन हमारा हमारा स्पिरिट क्या होता है, यीशु जैसे ही बन जाता है, पवित्र आत्मा उसको सील रख, रख दिया है, उसको शैतान छू नहीं पाएगा। लेकिन हमारा प्राण में, हमारा मन में यही बताता है, तुमका ऐसा ऐसा ही हुआ ना पहले, इसलिए आज भी ऐसा ऐसा ही हो रहा है, इसको तुम विश्वास कर। वो कौन है हमको भविष्यवाणी बताने के लिए? हाँ? शैतान को भविष्यवाणी नहीं आएगा, उसका भविष्यवाणी आप देखेंगे तो आगे का दिखाएगा, ऐसे हो जाएगा, वैसे हो जाएगा, तुमको ऐसे ही होने वाला है, ऐसे परिस्थिति है, ऐसे ही नहीं होगा, ऐसे एक भी बात उसके अंदर जाई की बात नहीं होगा, क्योंकि वो हारा हुआ है, वो हारा हुआ, उसके अंदर कुछ भी नहीं है, वो है तो तभी देगा। यीशु मसीह के पास जीवन है, विजय है, चंगाई है, सामर्थ्य है, अधिकार है, पवित्रता है, धार्मिकता है। पिता के साथ हमें छोड़ दिया, यीशु के पास ही सब कुछ है। सत्य को जानो, सत्य तुम्हें स्वतंत्र कर देगा। झूठी बातों पर मन नहीं लगाना, महसूस को हमको देखना नहीं। महसूस होती है ऐसा ऐसा ही हो रहा है, लेकिन हम महसूस को नहीं देखना, सच्चाई को देखना, सच्चाई को देखना। शैतान हारा हुआ है, उनका सर को यीशु मसीह क्रूस पे कुचल दिया। देखिए उसको सर ही नहीं है, बात तो ये सर नहीं, इतना ही है। उसको रख रख के लोगों को डराता है। वो तो मरा हुआ, वो हमको हमारा पैर के नीचे है, उसको हमको अधिकार दिया सांपों को बिच्छुओं को कुचलने के लिए, हमको दिखाना है। ऐसे ही कभी कभी हमको सर दर्द होती ना, ऐसे ही थोड़ा भी हम रखेंगे ना वो जान लेता है, नहीं तो हमको वो जान नहीं पाएगा। हम रखेंगे वो जान लेगा, हाँ इसको सर में कुछ दर्द होगा, और दिखाएगा, हाँ चल मौका मिल गया करके शैतान और दिखाएगा, यहाँ दर्द यहाँ दर्द, ऐसे कहाँ का। इसलिए हमारा विश्वास ऐसे ही है, हमको उसमें परिश्रम करना पड़ता है। ऐसे प्रभु की वचन में खड़ा रह के उसके अनुसार चलना पड़ता है। दर्द होगा तो भी छूना नहीं, दिखाना नहीं, देख ऐसा ही हमको चलना पड़ेगा। बॉडी, हमारा बॉडी लैंग्वेज में भी ऐ-, ऐसा नहीं दिखाना, अच्छा दिखाना। यीशु मुझ में है, महिमा की आशा है, हैं? मैं जिंदा हूँ यीशु मसीह के अंदर, मैं चंगाई पाई हूँ, मैं अनंत जीवन को पाया हूँ, जय पाया हूँ, सामर्थ्य पाया हूँ, अधिकार पाया हूँ। राज करने के लिए मुझे बुलाया है, दूसरे को आशीष कर, आशीष देने के लिए मुझे बुलाया है। सच्चाई मेरे बारे में लिखा हुआ वचन, उसको हमको देखना, वचन को आंख के सामने रखना। आज वचन सुने होंगे सुबह यूट्यूब में, हाँ, वचन को आंख के सामने रखेंगे, हमारा आंख रोशनी पाता है। हमारा पिता ज्योति का पिता, वो ज्योति से भरा रहता है, इतना रोशनी है, उसके पास हम बैठेंगे हम भी चमकेंगे। पुराना नियम में मूसा चालीस दिन पिता परमेश्वर के साथ था, उसका चेहरा चमकने लगा। नया नियम में हमारे अंदर है महिमा की आशा, हम और चमकेंगे। इसलिए बोले सोने वाले मुर्दों से जी उठ, मसीह तुम्हारे अंदर आकर तुमको चमकाएगा, मसीह का नूर चमकेगा। ऐसे समय को बर्बाद ना करना। अभी समय अंत हो रहा है, यीशु मसीह आने वाला है। हम उसके लिए तैयार रहना, हमेशा उसके साथ जुड़े रहना, उस बंधन में रहना, उनकी रिश्ता में रहना, यही हमको शरीर में चंगाई को लाता है। क्योंकि मन, मन में पहला अच्छा हो जाएगा, शरीर अच्छा रहेगा। मेरे पास एक बच्चा आया था, मेरे, मैं उनसे पूछी थी तुम्हारा बहन क्यों नहीं आया, तो वो बोलता है आंटी उसका मन खराब है। तो मैं पूछा मन खराब तो क्या हुआ, मेरे को उनका भाषा नहीं समझ आया। बिहार का, बिहार में ऐसे बोलते होंगे मन खराब है, मौन खराब है, ऐसे कुछ बोला था। तो मैं पूछी थी ऐसे मतलब क्या होता है आंटी, उनको है ना बुखार है। तब देखो मन खराब, तो पवित्र आत्मा मेरे से बात की, जब मन खराब करके वो लोग भी जानते हैं, बीमारी करके वो नहीं बोला आंटी उसको मन खराब। तो मैं पूछा मन खराब, देखिए मन में ही शैतान डालता है, डर देता है, ऐसे ऐसे हो जाएगा करके झूठ बोलता है। वो झूठों को पीता है, इतना झूठ बोलेगा एक भी सच नहीं है। उस झूठ को सुनते सुनते बच्चा लोग, छोटे बच्चा लोग से मैं बात करती ना, तब बोलते हैं आंटी मेरे को सपने में ऐसा ही आता है वैसा ही आता है, मैं डरता हूँ। देखिए बच्चों के जीवन में शैतान ऐसे ही काम करता है। मैं बोला यीशु बोलो, शैतान भागेगा, कांपेगा, वो यीशु के सामने खड़ा नहीं रह पाएगा। इसलिए हम लहू के अंदर रहना है, हम यीशु मसीह के लहू के अंदर रहेंगे। यीशु मसीह हमारे चारों ओर है, हैं? ऐसे करके हम बोलते रहना, हम उसको विश्वास करेंगे, वो हमारे पास में भी नहीं आ पाएगा, दूर में ही देख के भाग जाएगा। कुछ भी बीमारी, कुछ भी हमारे पास नहीं आ, पूर्ण चंगाई हमारा जीवन में, मन में, शरीर में, हमारा प्राण में, हमारा आत्मा में देने वाला हमारा यीशु मसीह, वो हमसे बहुत प्यार करते हैं। और एक जगह पर हम देखते हैं इज़राइल लोग परमेश्वर के विरोध में, मूसा के विरोध में इतना वो लोग बात किए हैं, तो वहां इतना तेज विष वाली सांप आ गया। परमेश्वर ने भेजा, सब जितनी लोगों को सांप काटा वो सब लोग मरा। तो वो लोग आके मूसा से बोला मेरे लिए, हमारा लिए आप परमेश्वर से विनती करना। तो मूसा ने यहोवा से प्रार्थना किया, तो यहोवा परमेश्वर बोला एक पित्तल की सर्प बनाकर रखो, जिसको भी वो काटेगा वो पित्तल की सर्प को देखेगा, वो लोग चंगे होंगे करके। वो पुराना नियम में दे, देखते हैं, लेकिन नया नियम इसके अंदर छुपा है। जब भी हम पुराना नियम को पढ़ते हैं, नया नियम की रोशनी से पढ़ना। तब यीशु मसीह नहीं आया, लेकिन उसको बताता है यीशु मसीह को ही वो बताता है। इसके बारे में हम यूहन्ना तीन अध्याय में हम देख सकते हैं, वो वचन को हम पढ़ेंगे। यूहन्ना तीन तेरह चौदह पंद्रह सोलह।
कोई कोई स्वर्ग पर नहीं चढ़ा, केवल वही जो स्वर्ग से उतरा, अर्थात मनुष्य का पुत्र जो स्वर्ग में है। और जिस रीति से मूसा ने जंगल में सांप को ऊंचे पर चढ़ाया, उसी रीति से अवश्य है कि मनुष्य का पुत्र भी ऊंचे पर चढ़ाया जाए, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह अनंत जीवन पाए।
वो अनंत जीवन को पाए। उसके बाद भी पढ़ो सोलह।
क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नष्ट न हो, परंतु अनंत जीवन पाए।
पाए। इसमें लिखा है, जैसे ही मूसा उसको ऊपर रखा था, वैसे ही क्रूस पे यीशु मसीह मरा है। जो कोई भी उस क्रूस को देखेंगे वो लोग जीवन पाएंगे, मृत्यु हमसे दूर हो जाएगा। जैसे ही उस उधर मूसा ने सर्प को रखा, जो भी सांप काटा था वो उनको देखते हुए वो लोग चंगे हो गए। वो एक छाया है, वो सच नहीं है, मतलब वो छाया जैसे ही परमेश्वर ने उनको दिखाते हैं तुम्हारे लिए एक उद्धारकर्ता की जरूरत है, तुम लोग कुछ भी इस जीवन में नहीं कर पाओगे, तुम लोग कुछ भी मेरे द्वारा ही आप, आप लोग को चंगाई मिलेगा, शांति मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, मुझे छोड़कर आपको कुछ नहीं मिलेगा। इसको दिखाने के लिए छाया के रूप में पुराना नियम में परमेश्वर ने उनको दिखाया। नया नियम में वो यीशु मसीह को दर्शाता है। जो कोई भी उसके ऊपर विश्वास करेंगे वो अनंत जीवन को पाएंगे। इसका मतलब हम मरेंगे नहीं, भले इस शरीर से हमारा प्राण निकलेगा तो भी वो यीशु मसीह के साथ चला जाता है। प्र-, हमारा शरीर इधर रहता है, इतना ही हमको मृत्यु नहीं है, हम अनंत जीवन पाए हैं। क्योंकि हमारा प्राण मरा हुआ था, जब यीशु को हम विश्वास किए उसमें से हमको यीशु मसीह हमारे अंदर आकर हमको जो मरे हुआ था हमको वो जिलाया, हम जिंदा हो गए हैं। हम यीशु मसीह के अंदर हम जिंदा रहते हैं। और जीवन की रोटी मैं हूँ, यीशु मसीह ने बोला जीवन की रोटी, वो उस रोटी को खाने वाला शरीर में चंगाई को पाता है। वो चंगाई उस रोटी में ही है, उस वचन में ही है। जीवन के अंदर, जीवन के साथ हम जुड़े रहेंगे, चंगाई हमको वहां से आता है। कोड़ी यीशु के पास आके बोलता है, प्रभु आप चाहते तो मुझे चंगा कीजिए। यीशु मसीह बोला, मैं चाहता हूँ, क्योंकि हम चंगा रहना ही परमेश्वर चाहते हैं। इस अंधकार की दुनिया में अभी देखिए कैसे क्या क्या हो रहा है, लेकिन हमको परमेश्वर बचाने वाला है। उनका लहू, यीशु मसीह का लहू हमें बचाता है। एक ही है, उस लहू के अंदर ही हमको रहना है, उसी में ही हमको बने रहना है। उसको छोड़कर हम कहीं भी इधर उधर भटकना नहीं, उसी में ही बने रहो, उसी में ही जुड़े रहो। उस रोटी को खाओ, उस जीवन जल की पानी को पीवो, उसी में ही हमारा सब कुछ, हमारा शरीर, हमारा प्राण, हमारा आत्मा चंगाई से रहता है। क्योंकि हमारा सामने दो रखा है, एक जीवन, एक मृत्यु, दो है। इसमें से चुनना हमारा ही काम है। एक जीवन चाहिए तो जीवन की मार्ग यीशु मसीह के अंदर हमको आना है। ये मृत्यु है, दुनिया में दो ही है राज्य है, एक अंधकार की राज्य है, एक ज्योति का राज्य है। ज्योति में यीशु मसीह राजा है, अंधकार में शैतान राजा है। वो क्या करता है, लोगों को अंधकार में रखते, अंधकार में ही मारता है। अंधकार में देखिए पता नहीं चलेगा, अभी लाइट चालू है, हमको सब पता है। अगर लाइट नहीं तो हमको कुछ पता नहीं चलेगा क्या आता है सामने और क्या है, कुछ पता नहीं चलेगा। कीड़ा, कुछ भी सांप, कुछ भी बिच्छू, सब अंधकार में छुपा रहता है। इसका मतलब हमारा मन, हमारा मन को बताता है, हमारा अंदर जो अंधकार रहेगा उस शैतान के लिए हम जगह, झूठ, देखिए झूठ में ही अंधकार है, पूरा अंधकार भरा रहता है झूठ। जब झूठ को मान लेंगे अंधकार आ गई, उस जगह पे आके शैतान अंधेरा में छुप जाता है हमारे अंदर, हमारे अंदर रह रहकर हमको डराता है, ऐसे ही होगा वैसे, फिर हमारा शरीर ऐसे ही क्या होता है, बीमारी में आ जाता है। समझ लेना, जब झूठ आता है जानना वचन से, इसलिए वचन को पता चलना है। ऐसे ही दो तीन दिन के पहले ऐसे ही शैतान मुझ मेरे अंदर, मैं सोची भी नहीं, लेकिन वो ऐसे ही मुझे डराता है, ऐसे ऐसे हो जाएगा, ऐसे ऐसे करके तुरंत मेरे को पवित्र आत्मा बोला, उसको डांट के भगा। मैं बोला मेरा भविष्यवाणी बोलने के लिए तुम कौन हो? वचन में लिखा है, वो भविष्य को देखते हुए वो आनंद होती है नीति वचन में, उस वचन को मैं लिया। चले जा शैतान, तुम मुझ कुछ भी झूठ बोल नहीं पाओगे, तुम मुझे डरा नहीं पाओगे, सोच में ही आता है। ऐसा ही मैं बच्चों लोगों को संडे क्लास में ऐसे ही उनको मैं सिखाया, ऐसे मैं बोला आंख बंद करके चल के देख, मैं बोला वहां है अजय, जा अजय को जाके ढूंढ। तो बच-, अजय को मैं बोला उस तरफ चला जाओ। पहले तो देख लिया अजय वहां है, तो आंख बंद होने के बाद इसको पता है वज-, वहां ही है अजय। मैं बोला अजय को बोला उस तरफ चले जाओ, हाथ दिखाया। तो बच्चा ऐसे ऐसे गए, बीच में कुछ कुछ बच्चा लोग ये अनुष्का पैर गए ऐसे ऐसे की है गिराने के लिए, छोटा छोटा बच्चा लोग चींटी काट रहे थे। मतलब अंधकार में ऐसे दर्द है, गिरना कुछ पता नहीं चलेगा। तो मैं बोला बच्चों लोग झूठ के लिए जगह नहीं देना, झूठ ऐसे आंख को अंधा करता है। पहले शैतान बोलता है वहां ही है जाओ, लेकिन वहां नहीं है, वो दूसरा जगह पर है। वो कैसे भी मुश्किल से गिर गिर के गया, वहां अजय नहीं है। यही है शैतान झूठ बोलता है, हमको गिराता है बीच बीच में। उनका मतलब जो बच्चे लोग करते ना, वो तो ऐसे ही नाटक के लिए किया, लेकिन शैतान ऐसे ही काम करता है। उस वो बड़ा नहीं है, वो छोटा है। उसको हम बड़ा बोलेंगे वो बोल देगा आ मुझे आराधना ये लोग करते हैं। बार बार उसको ही बोलेंगे, शैतान सोचेगा ये मुझे अच्छा सा बार बार मुझे पुकारते हैं करके आते हैं। नहीं, हम यीशु को ही पुकारना, यीशु मसीह में हम बने रहना, वो जीवन की रोटी है, उसको अच्छे से खाना, उस पानी को अच्छे से पीना, हमारा अंदर दिया हुआ वरदान को हमको चमकाना, उसको आग लगाना, वो पवित्र आत्मा ही करता है। जो वरदान हमें दिया है उसको हम अन्य भाषा में, वचन में, आराधना में, जैसे ही आपको पवित्र आत्मा चलाता है उस पे हम जाइए। अब गर्मा गर्म रहेंगे तो मच्छर हमारे पास नहीं आएगा। हम्म, विपुल भाई बोला ना, मच्छर को ए, मेरे पास नहीं आना करके वो आर्डर दिया अधिकार के साथ। क्यों? अन्य भाषा में, हमेशा वचन में, हमेशा परमेश्वर, हमेशा परमेश्वर के रिश्ता में हम बने रहेंगे, शैतान हमारे पास नहीं आ पाएगा, बीमारी हमारे पास नहीं आ पाएगा। मैं एक बार ऐसे सोच रही थी, अभी एक, एक दो डेढ़ साल के पहले जैसा लॉकडाउन हुआ था, तभी मेरे को भी थोड़ा शरीर में कुछ इसके वजह से मैं भी ऐसा ही एक रास्ता में गुजर के गई, ऐसे बीमारी में थी। तो मैं बहुत प्रभु के वचन को ही पकड़ी, उनका लहू को ही बोलते रही, वही मेरे को चंगा किया है। तब मेरे को पिता परमेश्वर ने एक बातों को दिखाया, नाहमान, जो नाहमान पुराना नियम में उसके ना शरीर में कोढ़ी आ गया था, वो भविष्यद्वक्ता के पास आके आ-, आता है, एलिशा के पास। तब एलिशा बोलते हैं, सात बार तुम जाके यॉर्दन नदी में स्नान, स्नान कर, तुम ठीक हो जाओगे। इसको गुस्सा आया, ये क्या, मैं तो ऐसा ऐसा सोच के आया, ये क्या बोलता है। लेकिन उसके बारे में ही मेरे को परमेश्वर ने दिखाया। वो जाके एक बार पानी में डूब के उठा होगा, कुछ नहीं हुआ। दूसरा बार, तीसरा बार, चार बार अपने बल से वो कुछ सोच सोच के वो किया होगा। लेकिन ऐसे लास्ट बार मुझे परमेश्वर ने दिखाया उनको, वो कैसे ही वो सोच के वो किया, लास्ट है, इसके बाद कुछ भी मेरे लिए आशा नहीं, ऑप्शन नहीं, ऑप्शन नहीं रखने का। मेरे को यही परमेश्वर बताया, ऑप्शन मत रखो, चलो ये बोलूंगा करूंगा, अगर नहीं होगा ये भी मैं करूंगा। पहले से हम अपने विचार से तैयार करके रखते हैं, ये नहीं तो ये। लेकिन नाहमान लास्ट समय में ऐसे सोच के डूबा होगा, इस लास्ट बार, इस बार मैं चंगा नहीं होगा तो मेरे को क्या होगा, सोच के पूरा पूरा अपना दिल को परमेश्वर के ऊपर रखते हुए, जो भविष्यद्वक्ता की बातों पर, जो वचन पर, जो पिता के ओर से आया उस पर विश्वास करते हुए वो डूब के उठा, उसका शरीर चंगा हो गया। पहले होता तो आ, मेरे बल से गया बस, ये नहीं तो दूसरा, ऐसे होता था। परिपूर्ण को पता था है सात बार, मतलब बाइबल में हम देख सकते हैं सात बार परिपूर्णता को पता था। एक परिपूर्ण एक विश्वास उसके अंदर आ गया, पूरा चंगाई पाया। तो मेरे अंदर से पिता परमेश्वर ने बात किया, तुम ऑप्शन मत रख, ऑप्शन मत रख, हाँ ये नहीं तो ये, चलो ये करेंगे, ये नहीं तो ये नहीं, एक ही यीशु मसीह के कोड़े खाने से मैं चंगी हो चुकी हूँ, मैं चंगी हो चुकी हूँ। मेरा पूरा बीमारी को क्रूस पे यीशु मसीह ले लिया, मेरा श्राप को, वो कांटों की मुकुट को वो ले लिया, मेरे हाथ को वो आशीष किया। मैं जो भी काम करूंगी सफलता को पाऊंगी। मेरा शरीर परमेश्वर का मंदिर है, इसके अंदर पवित्र आत्मा निवास करता है। मैं चलूंगी, मैं उठूंगी, वो मेरे अंदर से चलेगा, बात करेगा। पिता परमेश्वर ने मेरे साथ बात किया, पवित्र आत्मा मुझे दिखाया ऐसे बातों को। तभी हमारा पास्टर जी के द्वारा लिखा हुआ वो सूली पर ऐसा ही वो सॉन्ग मेरे जीवन में इतना बड़ी ताकत को लेके आया। ऐसा ही वो क्रूस पे ऐसे ही जय जयकार की ध्वनि सुनाया। ऐसे ही मृत्यु को ढंग को मृत्यु अपनी मृत्यु से यीशु मसीह ने तोड़ा। उस गाना मेरे जीवन में इतना, मैं ऐसे सुनी होगी हजार बार, हजार बार सुनी होगी, इतना उसके अंदर से जब मैं जो अंदर था उसको पूरा मैं चूस ली तो मेरा शरीर चंगा हो गया। मैं अभी भी वो गाना को सुनती हूँ, मेरे अंदर से कुछ होता है, ऐसे मैं बोल नहीं सकती हूँ, लेकिन मेरा मन, मेरा प्राण इतना खुश होता है, महान होता है। मेरा शरीर में ऐसे पवित्र आत्मा चलता फिरता है, मैं ऐसे ही हो जाती हूँ। इतना वो गाना, मेरे को गाना के अंदर पवित्र आत्मा का ताकत है। मृत्यु को पूरा यीशु मसीह अपने मृत्यु के द्वारा तोड़ दिया। हाँ, हे मृत्यु तेरा डंग कहाँ है, हे पाताल तुम्हारा जय कहाँ है।
ऐसा ही करके उसमें वचन देखिए, इसमें भी हम देख सकते हैं पुराना नियम में मूसा को, हारून को पिता परमेश्वर ने बोलते हैं, फिरौन के सामने जाओ, जाके तुम बोलो मेरी जनता को छोड़ दो। तब फिरौन नहीं छोड़ेगा, तब वो, तब क्या होगा, वो बोलेगा कुछ चिन्ह चमत्कार को दिखाओ करके वो बोलेगा, तुम क्या करना, हारून को बोलो अपनी लाठी को डालने के लिए, वो सांप बन जाएगा। तो वैसे ही गया, तो फि-, फि-, फिरौन ने बोला है डालने के लिए, तो वैसे ही हारून की लाठी को डाला, वो सांप बन गया। तो जो फिरौन की महल में था, उनके साथ जो राजमहल में है वो मंत्र, मंत्र तंत्र लोग उनके साथ जो जो है वो लोग आकर वो लोग भी डाला अपनी लाठी को, वो भी सांप बन गया। लेकिन हारून की लाठी उनका लाठी को निगल लिया, निगल लिया। ऐसा ही हम नया नियम में हम देखते हैं, वो वचन को हम देखेंगे। एक कुरिन्थियों पंद्रह अध्याय, एक पढ़ी माँ, एक कुरिन्थियों पंद्रह अध्याय fifty four, fifty five, fifty six, fifty seven तक पढ़,
और जब यह नाशवान अविनाश को पहन लेगा और यह मरणहार अमरता को पहन लेगा, तब वह वचन जो लिखा है पूरा हो जाएगा। जय ने मृत्यु को निगल लिया। हे मृत्यु, तेरी जय कहाँ रही? हे मृत्यु, तेरा डंक कहाँ रहा? मृत्यु का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है, परंतु परमेश्वर का धन्यवाद हो जो हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हमें जयवंत करता है।
फिफ्टी सेवन भी पढ़। इसमें लिखा है जय ने मृत्यु को निगल लिया। यही बात है पुराना नियम में हम देखते हैं, वो लाठी को, हारून की लाठी को वहां की, हारून की लाठी फिरौन की जो वहां वो लोग किए हैं उसको वो निगल लिया। हाँ, वैसे ही यीशु मसीह के मृत्यु के द्वारा जो मृत्यु था हमारे ऊपर प्रभुता किया था, उसको अपने मृत्यु के द्वारा वो तोड़ दिया। हमको जय देने वाला हमारा परमेश्वर पिता को धन्यवाद। हर जगह हर समय हमके जय के उत्सव में वो लेके जाता है। सारा मृत्यु हमारे ऊपर जितना मृत्यु की बातें हैं, मृत्यु की बात मतलब निराश, उदास, दुख, वेदना, सक्सेस नहीं है, हाँ? जीवन में आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, पैसा का प्रॉब्लम, प-, परिवार में शांति नहीं है, हाँ? ये सब मृत्यु को ही बताता है। लेकिन इसको, इसको इसमें लिखा है मृत्यु जई ने मृत्यु को निगल लिया। यीशु मसीह का नाम को बताता है, वो पूरा मृत्यु को निगल लिया, मतलब खा लिया, बस वो दिखेगा ही नहीं। ऐसा ही जब भी मुझे बहुत अभी थोड़ी दिन के पहले खांसी हुआ था, तो मैं सोचते रही, एक कक्का सब लोग बोला इसको, इसके पापा भी बोले थे ऐसे ही खांसी तो आते रहता है, दवाई ले लो ले लो। तो मैं सोची, ठक अचानक मेरे को यही सॉन्ग आया, तो मैं बोली यीशु नाम, यीशु नाम सबसे श्रेष्ठ नाम, सबसे ऊंचा नाम, उस यीशु नाम इस सारे नामों को, बीमारी सब नामों को निगल लिया। हाँ, तो मैं बोली यीशु नाम को लेकर, काशी करके वो नाम को लेकर इसको पूरा चंगली पूरा चेन से बांध कर जा पाताल में करके फेंक दी। ऐसे मेरे को एक्शन करके परमेश्वर पिता ने बोला ऐसा एक्शन करके डाल, तो मैं ऐसे ही किया। अभी भी होता है वही बोलती, यीशु के नाम पूरा बांध कर पाताल में डाल दे, एक बार डाल दे वापस वो नहीं आ पाएगा, वो निगल लिया, वो खा लिया। यीशु का नाम हमें दिया गया है, उस नाम में चंगाई, उस नाम में सामर्थ, उस नाम हमारे अंदर है। हम यीशु के लिए हम अलग किए हुए लोग हैं। वचन में चलना, जानकारी पाना, यीशु कौन है, वो हमारे लिए क्या क्या किया, ये सब हम जानेंगे। हम सबके ऊपर जा पाएंगे, परिस्थिति के ऊपर हम जा पाएंगे, हाँ, सारे शैतान की सामर्थ के ऊपर हम जा पाएंगे। बिच्छुओं को, सांपों को हम कुचल के रोंद कर, हाँ, सांप को जो अजगर सबको हम रोंद के चलेंगे। इतना अधिकार हमें परमेश्वर ने दिया है। तो ये सब हमको जानना, हमारा जीवन में चंगाई एक बड़ी आशीष है। चंगाई, हम चंगाई से रहेंगे, देखिए सेवकाई हम करेंगे। अपने परिवार में भी कुछ काम के लिए हमको उठना तो भी शरीर अच्छा रहेगा तो उठ के देखिए कुछ कुछ अलग अलग डिश बनाएंगे। तो मैं, मैं औरत तो इसलिए मैं वो बोलती, अगर मैं अच्छा रहूंगी कुछ भी बना के बच्चों को दो, ऐसा ये काम करेंगे, ये साफ सफाई करेंगे, हम सोचते हैं। तो वैसा ही भाई लोग क्या सोचेंगे, अच्छा रहेंगे एकदम खुशी खुशी से हम ड्यूटी जाते हैं, ये काम करेंगे वो काम करेंगे, तो बच्चों लोग भी देखिए आनंद होते हैं। तो चंगाई हमारे लिए दिया हुआ एक बड़ी गिफ्ट है, गिफ्ट यही क्रूस पे हमको दिया है। तो इसको हमको विश्वास करेंगे, हम उस वचन में हमको अंदर रखना, वचन से बाहर नहीं। दुनिया बोलेगा, परिस्थिति बोलेगा, शरीर भी बोलेगा, ऐसा ऐसा ही होता है, क्योंकि ऐसा ही ऐसे रास्ता में मैं भी गुजर के पहले बहुत दिन के पहले ऐसे रास्ता में मैं भी गई हूँ, लेकिन मेरे अंदर ऐसे जब भी होता था मैं वचन लेके पढ़ती थी, यीशु मेरे साथ बात किया, पवित्र आत्मा मुझे चलाया। जब आंटी अंकल के पास, पास्टर जी के पास मैं आती थी, सिस्टर मेरे लिए प्रार्थना किया, ये लोग यही बताए आप चंगे हो गए हैं, आप चंगे हो गए हैं, मैं चंगी हो गई हूँ, यीशु के कोड़े खाने से मैं चंगी हो गई हूँ। यही आपको सोचना, यीशु अच्छा है, आपको कभी नहीं छोड़ेगा, कभी नहीं त्यागेगा। इसी वचन को बोलते रही, इसको ही सोचते रही, तो पवित्र आत्मा मुझे प्रकटीकरण दिया। प्रकटीकरण जरूरी है, आप भी मांगिए प्रभु एक एक वचन के अंदर जो छिपा है मुझे बताइए, प्रकटीकरण हो जाएगा। रोशनी है, प्रकटीकरण मतलब रोशनी, उस रोशनी आएगा और आप एक स्टेप आगे जाओगे और रोशनी आगे जाओगे। जहां पिता का सिंहासन है, हम पिता के पास जाएंगे। वो इतना ज्योति है, वो ज्योति से भरा है, रोशनी से भरा है, उस सिंहासन के पास हम, हम चमकेंगे। हमारा ज्योति के पास दुनिया के लोग दौड़ के आएंगे। पूरा देखिए, पूरा लाइट ही नहीं है, पूरा दुनिया अंधकार है, हमारे अंदर ज्योति है ना यीशु, हम चमकेंगे। एक एक जगह पर चमक आएगा तो लोग देखेंगे, देखो यहाँ तो लाइट नहीं, वहां लाइट है, क्योंकि हमारे अंदर जगत की ज्योति है, हम चमकेंगे। कब? हम हृदय में उसको आने देना, हृदय की पत्थर जैसा नहीं रखना। पत्थर के में अंदर बीज नहीं जाएगा ना। चार जमीन में देखिए, पत्थर की में वो अंदर नहीं जाएगा। जैसे रोड था, रो, रोड में जितना बीज हुआ मतलब था, उसमें एक भी अंदर नहीं गया। तो हमारा मन को हम पत्थर ना रखें, हमारा मन को हम नरम रखें, वचन के लिए जगह दे, ज्योति आने दे। मटका है, देखिए एक मटका है, ये मटका के अंदर आप दीप जला के रखोगे वो दिखेगा नहीं। मक, मटका के चारों ओर पूरा थोड़ा होल डालिए, वो ज्योति ऐसे ही दिखेगा, तो मटका देखने में सुंदर रहता है। इसका मतलब हमारा मन को हमको खोलना, नम्रता में रहना। ऐसा नहीं है नम्रता जैसे नाटक करना। परमेश्वर की धार्मिकता के ऊपर, यीशु मसीह के विश्वास के ऊपर हमारा धर्मी है, वही है हमारे लिए धार्मिकता। उस धार्मिकता में ही नम्रता अपने आप आता है, उसी में हमको रखना है। हमारा मन को हम खोलेंगे, हम नम्रता से परमेश्वर की वचन के लिए हम जगह देंगे। इतना वचन हम पढ़ेंगे, भले समझ नहीं आएगा तो भी आप पढ़ते रहिए, आप मनन कीजिए। इतना आपके अंदर से पवित्र आत्मा को काम होने के लिए आप जगह दीजिए। जरूर देखिए एक एक वचन के अंदर जो रोशनी है, एक एक चमक देगा, एक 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 चाबी है। एक दिन ऐसा ही मेरे को प्रकटीकरण में एक चाबी, एक वचन से एक खोलोगे और एक वचन मिलेगा उसके अंदर से, और उसको खोलोगे और एक दरवाजा, और एक दरवाजा, और एक दरवाजा, ऐसे खोलते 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 हम पिता के पास पहुंच जाएंगे। वचन यीशु मसीह है, वो ही हमारे लिए दरवाजा है, वही है, हाँ, हमारे लिए फाटक है। वो बोलते हैं मैं ही द्वार हूँ, मेरे अंदर जो कोई भी उसके ऊपर विश्वास करते भीतर प्रवेश करेगा वो चारा पाएगा, वो हरा भरा रहेगा। मैं चरवाहा हूं। एक एक वचन एक एक जीवन के लिए हमारा चाबी है, अधिकार हमारा चंगाई के लिए चाबी है। एक एक दरवाजा के अंदर एक एक खजाना है। उस खजाना को देने के लिए परमेश्वर पिता हमारे ऊपर इतना प्यार करते हैं, इसलिए हमको अपने एकलौते बेटे को दे दिया। पहले उसका धार्मिकता को, उनको राज्य को खोज करो, ये सारे वस्तु तुम्हें दिया जाएगा। आज अनुष्का ने ये वचन बोला। हाँ, पहले जीवन की जरूरत पहले क्या है? यीशु मसीह, उसको खोजो, उसी में उठ जाओ, चंगाई क्यों ना मिलेगा, शांति क्यों ना मिलेगा। वही है शांति का दाता, वही है चंगाई का दाता, वही हमारे लिए सब कुछ कर दिया। पहले से युद्ध हो चुका, दुष्ट तेरे मार्ग पे नहीं आएगा, सब कुछ क्रूस पे हो गया है। हमारे लिए चंगाई, पूर्ण चंगाई, पूर्ण शांति, हमारे लिए सब कुछ क्रूस पे यीशु मसीह के द्वारा हमको दे दिया है। इसको हम विश्वास करेंगे, हम अपने जीवन में हम चंगाई पाएंगे, हम चमकेंगे, हमारा ज्योति पर राजा लोग दौड़ के आएंगे, दुनिया वाला को पता चल जाएगा, देख इन लोग कितना अच्छे हरे भरे रहते हैं। वचन कहती है ना, जो परमेश्वर के भवन में बसे रहते हैं वो हरा भरा रहता है, ऐसे वो लंबा होते रहता है, कोई उसको आशीष को रोक नहीं सकेगा। देखिए जीवन की जल की नदियां ऐसे ही जाएगा, नदी को कोई रोक नहीं सकेगा। सुनामी आया था, कोई उसको रोक पाया? कोई नहीं रोक पाया। वो तो नुकसान आके किया है, मैं उसके लिए नहीं कहती हूँ, लेकिन पानी की ताकत को कोई रोक नहीं सकेगा। हमारा आशीष को भी कोई रोक नहीं सकेगा। यही है हमारा चंगाई, यीशु मसीह के द्वारा ही हमको मिलता है। सामर्थ, आनंद, खुशी, सोच, इस सोच को बोलना, प्रभु मसीह का मन हमें दिया गया है, मसीह का मन है, नई सृष्टि के अंदर मसीह का मन है। इस मसीह के मन को हमारे शरीर में हमको प्रकट करना है, मतलब आने देना है। दरवाजा खोलेंगे तभी ना अंदर आएगा।
दरवाजा खोलेंगे तभी अंदर आएगा। खोल दो, दिल खोलो, मन खोलो, यीशु मसीह के वचन के लिए जगह देंगे, उसको हम रखेंगे, वो हमारा शरीर के लिए चंगाई, हमारा हड्डी के लिए पूरा एकदम हड्डी हमारा मजबूत रहेगा, हमारा आंख निर्मल रहेगा, रोशनी रहेगा। हम्म, मूसा मरा था 120 वर्ष में, तो अभी भी उसका आंख थोड़ा भी, अभी चालीस फोर्टी फाइव में ही, अभी छोटे बच्चे भी क्या करते हैं, चश्मा डालते हैं, आंख नहीं दिखता, लेकिन हमारे लिए वो नहीं, हमारे, हमारे अंदर पवित्र आत्मा है, उसका ताकत से हमारा आंख रोशनी रहेगा, हमारा हड्डी मजबूत रहेगा। हम चंगे पाए हुए लोग हैं, हम अशांति पाए हुए लोग हैं, हम लोग चुने हुए लोग हैं, हम परमेश्वर के वारिस हैं, हम यीशु मसीह के संग वारिस हैं, हम बेटा बेटी है। तो पिता परमेश्वर ने कहा मेरा सब कुछ है, तेरा ही है, सब कुछ हमारे लिए दे दिया, अपने बेटे को ही दे दिया, तो ये सब क्यों न देगा? परमेश्वर तेरा पक्ष में है। अगर शैतान आके झूठ बोलेगा ना, आपको बोलना, ऐसा वचन से बोलना पड़ेगा, परमेश्वर मेरे पक्ष में है, मेरा विरोधी कौन हो सकता है? तुम क्या बोलते हो? हाँ, दोष लगाएगा, तुमने वैसे किया, तुमने वैसे किया, 5 साल के पहले वैसे किया, सुबह भी तुम वैसे किया, किया तो क्योंकि ऐसे विचार आएगा तो भी देखिए तुरंत यीशु मसीह आपका लहू से मुझे साफ कीजिए, मैं आपका विरोध में क्यों मैं नहीं सोचना, हाँ आपका विरोध में मैं नहीं सोचना, इस, इस बातों को यीशु के लहू से मैं दूर करता हूं। बोलने से हम चंगे हो जाते हैं। मन फिरना भी एक चंगाई को लेके आता है, समझ लीजिए। मन फिरना यही है मन फिरना, क्योंकि सोचे, सोच में शैतान आ गया तो तुरंत हाँ पवित्र आत्मा बताएगा, ऐसा ऐसे बोलेगा, ये सही नहीं है, तुम परमेश्वर की वचन के विरोध में, परमेश्वर की बच्चों के विरोध में, नहीं तो कुछ जो वचन कहती है उसके विरोध में तुम सोचता है, तुम बोलते हो, तो समझ लो गलत है। तुरंत यीशु मसीह के लहू, प्रभु मुझे साफ कीजिए, मुझे माफ कीजिए, तो मन फिराएंगे, वो भी चंगाई को लाता है। मन फिरना वो चंगाई को लाता है। यीशु मसीह में बने रहना, उस जीवन की रोटी को खाना, उसको उस पानी को पीना, इस जीवन की यात्रा में हम साथ मिलकर चलेंगे, साथ मिलकर चलेंगे। वो बहुत एक बड़ी एक ताकत है, साथ मिलके चलना है। हमारा सामने जीवन है, मृत्यु है, इसमें से हमको जीवन को चुन लेना। और हमारा सामने आशीष है, श्राप है, हमको आशीष को चुन लेना। हमारे सामने एक सकरा मार्ग है, एक चौड़ा, एक चौड़ा है, एक सकरा है। हमको सकरा मार्ग को चुनना, क्योंकि इसमें बहुत लोग जाते हैं, उसमें श्राप है। हाँ, एक ज्योति का मार्ग है, एक अंधकार का मार्ग है। हमको ज्योति का मार्ग को चुनना। एक जीवन की रोटी है, एक मृत्यु की रोटी है। हम जीवन की रोटी को खाना, मृत्यु की रोटी दुनिया की बात, शारीरिक बात, शैतान की झूठा को खाना नहीं। ज्यादा वही सुनते रहेंगे उससे भर जाएँगे, तो मृत्यु हमारे जीवन में काम करेगा। और नया दाखरस बन के हम रहना है, पुराना दाखरस नहीं। पुराना दाखरस क्या होता है, खट्टा हो जाता है ना, तो दारू जैसे ही हो जाएगा। नया दाखरस हमको शरीर में एकदम ताजापन हमारा जीवन में आता है। नए वस्त्र, हमारा उद्धार हर दिन, हर दिन उद्धार का वस्त्र को हम नया ही रखना, पुराना वस्त्र के साथ हमको जाके जोड़ना नहीं। नया दाखरस, नया, नया शाको ऐसे करके लिखा है, मशको, मशको, नया मशको, उसमें नया दाखरस को रखना। मतलब हम नई सृष्टि है, हम नया मनुष्य है, हम नया नियम की बच्चे लोग हैं। और हम हमारे अंदर जीवन की सोता है। ईश पुराना नियम में पिता परमेश्वर कहते हैं, मेरी जनता मुझको छोड़कर फटा हुआ, फटा हुआ को चुन लिया। देखिए फटा हुआ रहेगा, पानी रहते रहेगा, पानी लीकेज हो जाएगा ना। फटा हुआ को ढूंढ के कुछ नहीं होगा, कितने भी कमा के तुम डालते रहोगे वो फटा हुआ है, वो लीकेज है, वो जाते रहेगा। जीवन की जो सोता उसको हमको चुन लेना, उसको हमको जीवन में आने देना। ये सब नया नियम, नया नियम में यीशु मसीह के द्वारा हमें मिला है नया जीवन, हम्म, आशीष, जीवन, नया दाखरस, नया मनुष्य, नई सृष्टि हमारे अंदर पवित्र आत्मा आके निवास करते हैं। हम परमेश्वर की मंदिर है। देखिए जीवन में हम चंगाई से रहना है। ये सब वचनों को, यीशु मसीह को, क्रूस की बलिदान को, पिता की, पिता की बेटा हमारे लिए दिया गया, इस बातों का हम विश्वास करेंगे, इसमें हम लगे रहेंगे, उसमें जुड़े रहेंगे। हम लोग जंगली जैतून थे, हाँ, हम लोग कौन है? जंगली जैतून था, लेकिन हम अच्छे जैतून के साथ साटा गया। उसका जड़ के लिए हम उस जड़ को भागीदार हो गई, हाँ, चिकनाई को भी हम भागीदार होएँगे। उसका जड़ से जो आता है उससे हम जुड़े रहेंगे, वो सच्ची दाखलता में हम जुड़े रहेंगे, उस जड़ से हमारा अंदर आते रहेगा। देखिए एक पौधा है, जड़ में वो डाली है। तो अब देखिए ऐसे ही बढ़ेगा, नया पत्ता आएगा, फूल आएगा, और यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, यहाँ आएगा, वो वृक्ष देखने में अच्छा रहेगा। तो सच्ची दाखलता के साथ हम जुड़े रहेंगे, हाँ, हमारा जीवन भी ऐसे ही हरा भरा रहेगा। हम फूलेंगे, फलेंगे, हम परमेश्वर के लिए अच्छा फल लाएंगे, मीठा फल लाएंगे, कायम रहेगा हमारा फल। हम्म, हमारा परमेश्वर हमें आशीष किया, फूलो फलो। हाँ, पहले आशीष यही है आदम को, आदम को बनाया परमेश्वर, आदम हवा को बना के आशीष किया, फूलो फलो, पृथ्वी को भर जाओ और सबके ऊपर राज करो, वश में लाओ। इस आशीष को वो खो दिया, लेकिन दूसरा आदाम यीशु मसीह के द्वारा ये सब हमें मिल गया। मसीह के अंदर सब कुछ मसीह के अंदर ही है। ये, ये सच्चाई को जानेंगे हम, सच्चाई हमें स्वतंत्र करता है। तो यही है आज का पवित्र आत्मा हमको दिया हुआ संदेश, हम सबके लिए एक चंगाई, एक बड़ा एक गिफ्ट है। तो चंगाई रहेगा घर के अंदर, देखिए हम अच्छा सा रहेंगे, खुशी से एक दूसरे को हम आशीष करेंगे, शांति पाने हुए हम शांति से रहेंगे, हमारा अंदर शांति रहेगा, हम अच्छे खाएंगे, दूसरे के लिए भी हम यीशु मसीह के पास हम लेके आने वाले बन जाएंगे। आइए हम प्र-, प्रार्थना करेंगे। हे परमेश्वर पिता, हालेलुया, धन्यवाद प्रभु, आप हमारे साथ बात किया प्रभु, आप हमारे लिए अपने एकलौते बेटे को दे दिया ताकि हम प्रभु जीवन पाए, अनंत जीवन पाए, हमारे जीवन में प्रभु चंगाई पाए, आनंद पाए, खुशी पाए। यीशु मसीह आप हमारे लिए प्रभु बोया गया, बोया गया। हालेलुया, आपके अंदर प्रभु हम बने रहेंगे ताकि हम आपके लिए प्रभु हालेलुया फल लाने वाले बन जाएंगे। हमारा भाई बहन को प्रभु, मुझको, सबको प्रभु आप इस वचन के द्वारा आशीष किया। हम चंगाई से रहेंगे, हम दूसरे के लिए भी आशीष का कारण बन जाएंगे। महिमा प्रभु, आपका महिमा हमारे द्वारा प्रभु, हम सबके द्वारा, हर हम छोटे बच्चों के द्वारा भी प्रभु आपका महिमा प्रकट हो जाए। हालेलुया। इस कलीसिया प्रभु चट्टान के ऊपर, आपका प्रकटीकरण के ऊपर बना हुआ एक कलीसिया प्रभु, इसको कोई भी हालेलुया छुपा नहीं सकेगा। हालेलुया प्रभु, हालेलुया, अधोलोक फाटक इसके ऊपर प्रबल नहीं कर पाएगा। हालेलुया। आपका मधुर वचन के लिए धन्यवाद पिता। आपके हाथों में सबको प्रभु हम समर्पण करते हैं। जितने लोग प्रभु सुन रहे हैं, हालेलुया, सुनने वाले हैं, सबको प्रभु आप, आपका हाथ प्रभु सबको छू लिया, अब चंगा किया है करके हम विश्वास करते हैं। आपका बलवंत हाथों के अंदर हम सबको समर्पण करते हैं। यीशु के नाम से मांगते पिता, आमीन।